जी नमस्कार, Creators Super30 channel में आपका स्वागत है। तो जेई का एग्जाम आ चुका है और देखो अगर हम कोटा की बात करें ना तो एलन इंस्टीट्यूट पहले वहां बंसल था, एलन भी बहुत बढ़िया हो गया है, रेजोनेंस बढ़िया है, बहुत सारे मोशन वाले भी बढ़िया हैं, सारे इंस्टीट्यूट बढ़िया हैं। लेकिन किसी एक मटेरियल को हम सोचे कि लाइन बाय लाइन बना दें तो उसमें सबसे अभी वहां पर बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा है तो एलन कर रहा है। तो एलन के मटेरियल को हम लाइन बाय लाइन आपको करने का प्रयास करते हैं, फिर बाकी मटेरियल में भी जो बातें रहेंगे वो हम आपको बता देंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं एलन के मटेरियल को। पहला चैप्टर है complex number, आइए हम लोग देखते हैं। Complex number I define the expression of the form of a plus I B, a belong to real number, I equal to root under minus one. यहां पर तुम्हारे पास ये बातें हैं। अब z equal to a plus I B, तो a को रियल पार्ट कहेंगे, b को इमेजिनरी पार्ट कहेंगे। Complex number यहां पर प्योरली रियल होने के लिए b वाले को जीरो चाहिए और प्योरली इमेजिनरी होने के लिए a वाले को भी जीरो चाहिए। अब यहां पर देखोगे इमेजिनरी होने के लिए b not equal zero चाहिए तो इमेजिनरी हो जाएगा। अब देखो कि तुमको हम पढ़ाए थे कि प्रत्येक नेचुरल नंबर को होल नंबर कहते हैं, प्रत्येक होल को इंटीजर्स कहते हैं, प्रत्येक इंटीजर्स को रेशनल बोलते हैं, प्रत्येक रेशनल को रियल बोलते हैं, रियल को कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। ये सब प्रॉपर सबसेट में आता है। जीरो का अगर हम कहें तो ये प्योरली रियल है, प्योरली इमेजिनरी है, लेकिन यह यहां पर बात यह करना है कि यह इमेजिनरी नंबर नहीं है। जीरो प्लस जीरो आई अगर हम बात करें तो यह प्योरली रियल है, प्योरली इमेजिनरी है, लेकिन इमेजिनरी नंबर नहीं है, क्योंकि इमेजिनरी नंबर बनने के लिए बी नॉट इक्वल जीरो चाहिए। आप ये Creators Super30 channel को आप देख रहे हैं। अब यहां पर i equal to root under minus one है, इसको हम इमेजिनरी कहते हैं, लेकिन आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन हो जाती है, फिर माइनस आई क्यू, आई क्यू की वैल्यू वन हो जाती है। यानी इसको हम कह सकते हैं कि ये फोर का साइक्लिक होता है, यानी चार से हम भाग देंगे तो यहां पर क्लास जीरो का आएगा, यहां पर वन क्लास आएगा, और यहां पर ये टू क्लास आएगा, और यहां पर ये थ्री क्लास आएगा। यानी यहां पर चार के मल्टीपल प्लस जीरो है, यहां पर चार के मल्टीपल प्लस वन है, और यहां पर चार के मल्टीपल प्लस टू है, और यहां पर चार के मल्टीपल प्लस थ्री है। यानी यहां पर चार के मल्टीपल प्लस जीरो के हम बात करें तो यहां वैल्यू वन होगी, और इसकी बात करें तो आई होगी, और यहां पर माइनस वन होगा, और यहां पर माइनस आई होगा। यह बात आपको क्लियर करना है। डिवीजन करने के लिए हम आपको यह बता दें कि यहां पर तुमको डिवीजन के भी बारे में सोचना होगा। यह नहीं कि यहां पर वन बटे आई को यहां माइनस आई लिखा है, ऐसा नहीं कर करके अगर यहां आई के पावर जैसे एनसीईआरटी पूछा है माइनस नाइनटीन, तो यहां माइनस नाइनटीन कर दोगे, इसको चार से भागा दो, यानी माइनस फाइव यानी माइनस ट्वेंटी हो गया, यानी माइनस नाइन और माइनस यहाँ पर ट्वेंटी, इसको minus nineteen plus twenty value आपका वन हो गया, यानी इसका वैल्यू रिमाइंडर वन आ गया। और वन के लिए यहाँ पर आई लिखते हैं, वैल्यू आ गया। ये नहीं कि आप एनसीईआरटी किताब जैसा इसको वन बटे आई के पावर नाइनटीन कर दें और फिर नाइनटीन को फिर आप चार से डिवाइड कर रहे हैं, यानी चर्चों को सोलह आ रहा है, तीन आ रहा है, और यहाँ पर तीन वाले को माइनस आई लिखते हैं तो यहाँ पर वन बटे वहां माइनस आई लिख दिए। अब आई को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया तब तुम्हारे पास आई आ गया। अब यहां पर देखेंगे कि one plus I one minus I, तो इसको कर दो रेशनलाइज, तो यहां पर वन प्लस आई, यहां पर वन माइनस आई और यहां पर वन माइनस आई प्लस से ही वन प्लस आई। ऊपर में हल करोगे तो one minus one plus two I, नीचे का हल करोगे तो टू ई कट जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा आई। अब वन बटे आई को ऊपर नीचे में रेशनलाइज करेगा तो यहाँ पर भी आई आई, तो यहाँ पर माइनस आई। यह बात आपका देखने के लिए हो गया है। अगला प्रश्न हमारे पास आता है, आर्गन डायग्राम के बारे में हम सीखेंगे। तो आर्गन डायग्राम में इसको हम रियल एक्सिस बोलते हैं और वे वाला को इमेजिनरी एक्सिस बोलते हैं। हॉरिजॉन्टल एक्सिस को रियल एक्सिस बोलते हैं और जो है वर्टिकल एक्सिस को आपको इमेजिनरी एक्सिस बोलते हैं। यह जेड का वैल्यू हो गया, ये वाला एक्स है, ये वाला वाई है, यानी एक्स प्लस यहाँ पर वाई होगा। अब यहाँ पर all complex number lying the real axis are, अगर यहाँ पर complex number को रियल एक्सिस में होगा तो प्योरली रियल कहेंगे और इमेजिनरी एक्सिस पर होगा तो प्योरली इमेजिनरी नंबर कहेंगे। यह बात आपका क्लियर हो गया, यानी आपको यह समझने में भी कोई तरह का दिक्कत नहीं हुआ। अब आपको हम लोग यहाँ पर एडिशन सब्ट्रैक्शन की अगर हम बात करें, एडिशन सब्ट्रैक्शन की बात करें तो लाइक होता है, एडिशन सब्ट्रैक्शन में लाइक होता है। लाइक कहने का सेंस ये हुआ कि यहाँ पर रियल में रियल जुड़ेगा, इमेजिनरी में इमेजिनरी जुड़ेगा। इस पर आपको हम बात करें अपन को तो यहाँ पर z equal to A plus I B और नेक्स्ट आपका z2 जो है वह c plus I D है, यानी z1 plus z2 की हम वैल्यू करें तो a plus c हो जाएगा और यहाँ पर i common लेकर के b plus d हो जाएगा। यह बात अपन को क्लियर है। और यहाँ पर z1 minus z2 की हम बात करें तो a minus c i common ले लोगे तो b minus D हो जाएगा। अब तुम्हारे पास एडिशन सब्ट्रैक्शन से एक लॉजिकली क्वेश्चन हम यहाँ पर पूछना चाहेंगे कि अगर मान लिया कि कोई पहले तीन चला और ये वाला चार चला, अब यहाँ पर तुम्हारे पास चार चला और ये वाला तीन चला, ये पांच हो गया, ये भी पांच हो गया, तो आदमी सोचेगा कि पांच पांच दस हो गया, ये सोच गलत है। यानी यहाँ पर पहले complex number three plus four I थी और अब आपका फोर प्लस थ्री आई आ गया, यानी सात प्लस सात आई हो गया, यानी ये वैल्यू सेवन रूट टू होगा। यह बात आपको करने में कोई दिक्कत दिक्कत नहीं है। अब हम बात करेंगे मल्टीप्लीकेशन में, तो मल्टीप्लीकेशन के लिए सिंपल सी लॉजिक है कि अगर यहाँ पर ए प्लस आई बी है और यहाँ सी प्लस I D है तो मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो रियल पार्ट के लिए A C minus B T dot product हो जाता है और क्रॉस प्रोडक्ट <laughs> के लिए ए डी प्लस यहाँ पर बी सी हो जाएगा, यानी रियल पार्ट और ए हो गया। अब इसको हम रेशनलाइज करना सीखेंगे तो अगर यहाँ पर ए प्लस आई बी है और यहाँ पर सी प्लस I D है और इसकी रेशनलाइज की हम बात करें तो यहाँ पर सी माइनस I D से ऊपर नीचे गुना कर देंगे तो सी माइनस I D से कर देंगे तो यहाँ C square plus D square हो जाएगा और ऊपर में हम लोग कहेंगे रियल पार्ट, तो यहाँ पर हो जाएगा कि रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट की हम बात करेंगे तो यहाँ पर ए सी और ये वाला इससे कर देगा तो ये बी डी हो जाएगा और यहाँ पर तुम्हारे पास ये B C minus A D ये वाला आई हो जाएगा। यानी डिवीजन करने में भी कोई तरह का दिक्कत नहीं। The algebraic operation of complex number are similar to the real number, जो है सेपरेटिंग हम लोग कहेंगे पॉलिनोमियल्स के रूप में। Inequality of the complex number, non real number defined, there is the validity of the say of the complex number, positive and negative. Z आपका यहाँ पर जीरो से है तो फोर प्लस टू आई, यहाँ टू प्लस फोर आई, यानी इससे इससे कर देंगे और इससे इससे कर देंगे तो यह मीनिंगलेस है, क्योंकि यह रियल पार्ट को रियल पार्ट का इक्वल होना चाहिए, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट से होना चाहिए। अब इक्वालिटी ऑफ complex नंबर की हम बात करें तो रियल पार्ट रियल पार्ट का इक्वल होना चाहिए और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट का इक्वल होना चाहिए, तब वह इक्वल है, अदरवाइज इक्वल नहीं है। यानी हम रियल पार्ट को रियल पार्ट से, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट से करेंगे। ये आप Creators Super 30 चैनल को देख रहे हैं। अब हमको क्वेश्चन आंसर का चालू हो गया। आइए हम लोग देखते हैं आई, आई के पावर 57 है, यानी 57 चौदह चौको छप्पन, यानी आई ही हो गया। और यहां पर आई की पावर अगला है 125 है, यानी माइनस वन ट्वेंटी फाइव को आपने 4 से भाग दिया तो यहां पर भागा देंगे तो तुम्हारे पास कितना हो जाएगा, ये चीज को जानने की जरूरत है। तो यानी 21 यानी 22 बार में लगेगा और यहाँ पर पांच दूना दस हो जाएगा और चार दूनी आठ, यहाँ पर हम लोग इसको देखेंगे तो आपको आ, आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं तुम्हारे पास कि ये वाला को 125 को यानी माइनस एक सौ पच्चीस को हम 4 से डिवाइड करेगा तो तुम्हारे पास क्या आएगा, यह बात को हम लोग को जानना जरूरी है। तो यह हम लोग ये चीज को जान जाएंगे तो हमारे पास काम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये माइनस थ्री बार में लगा माइनस बारह, अब तुम्हारे पास ये वाला पांच है तो ये आपका जो है लगेगा ये दो बार में, तो ये तुम्हारे पास चार दूनी आठ हो जाएगा। यानी यहां पर तुम्हारे पास माइनस फाइव माइनस एट की बात करेंगे तो माइनस फाइव प्लस एट यानी थ्री आ गया रिमाइंडर, यानी आपको थ्री रिमाइंडर आ गया है। यह बात को आपको यहां पर सीखना है। ये थ्री रिमाइंडर हो गया तो यानी आई के पावर थ्री तो माइनस आई हो गया, यानी यहां पर तुम्हारे पास ये आंसर आपको आ गया। ये वाला को हम लोग हल किए थे तो आपको आई आया था और ये वाला को हल किए तो माइनस आई, ये आपका जीरो हो गया। अब हम यहाँ पर देखेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन को कि three plus two sine n theta है, यहां पर प्योरली इमेजिनरी कह रहा है तो थीटा है, यानी केवल डॉट प्रोडक्ट की हम बात करेंगे। डॉट प्रोडक्ट की बात करेंगे तो यहां पर काम हो जाएगा। तो three i plus two i sine theta और इसकी रेशनलाइज की अगर हम बात करें तो one plus two i sine theta. अब यहां पर रियल पार्ट की खाली बात करेंगे तो तीन एका तीन और यहां पर हम लोग को हल कर दिए तो फोर साइन स्क्वायर थीटा हो गया। अब यहां पर four sine square theta is equal to आपका थ्री हो गया, यानी sine square theta is equal to three by four हो गया, यानी यहां पर साइन थीटा की वैल्यू यहां पर रूट थ्री बाई टू हो गया। रूट थ्री बाई टू की अगर हम बात करें तो तुम्हारे पास काम हो जाएगा, तो ये रूट थ्री बाई टू यानी पाई बाई थ्री हो गया। तो यहाँ पर देखो ये स्क्वायर के फॉर्म में है तो इसको हम जनरल सोल्यूशन से डालेंगे तो साइन थीटा का ग्राफ जो है आपका ये होता है और माइनस में स्क्वायर में भी है तो ऐसे हो जाएगा, यानी यहां पर तुम्हारे पास theta is equal to n pi plus minus आपका पाई बाई थ्री हो गया। लेकिन यही अगर यहाँ पर ये रहता तुम्हारे पास देखो आंसर आ गया है। इसके लिए जनरल सोल्यूशन पढ़ने की जरूरत नहीं है। इलेवेंथ क्लास में तुम लोग जनरल पढ़ा होगा कि फार्मूला रटा होगा sine theta is equal to sine alpha, तो इसके लिए फार्मूला रटा होगा या सीडी फार्मूला का इस्तेमाल किया होगा। ये सब करने की आपकी जरूरत नहीं है। आपको यहां पर तुम्हारे पास अल्फा, सॉरी यहां पर आपका ये अल्फा एंगल हो गया, ये अल्फा हो गया। यहां पर गौर से देखो अल्फा प्लस है और यहां पर अल्फा आपका माइनस है, यानी यहां पर इवन वाले पर अल्फा प्लस है और वाले पर माइनस है, यानी थीटा is equal to यहां एन पाई और minus one to the power यहां पर एन अल्फा कर दोगे, इससे तुम्हारा पास काम हो जाएगा। यानी ये इतना रेशनलाइज करने का, इमेजिनरी पार्ट लिखने का, इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो लिख करके आप समय को ज्यादा करेंगे। अगला प्रश्न हमारे पास आता है, आइए हम लोग देखते हैं। यहां पर तुम्हारे पास ये है, तो देखो यहां पर पहले तो तुम थ्री प्लस आई है और थ्री माइनस आई है, तो ये तुम्हारे पास जो है इसको सॉल्व करने के लिए तुमको पहले क्या करना पड़ेगा, ये आपका जो है एलसीएम ले लिया तो तीन तिहाई नौ एक दस हो गया। अब तुम्हारे पास क्या है ना कि वन प्लस आई, आई यहां पर है और उसके बाद एक्स है और ये माइनस टू आई है।
अब ये वाला मल्टीप्लाई करेगा क्या से भाई, थ्री माइनस आई से। अगला तुम्हारे पास क्या है भाई, टू है और यहां टू का टू माइनस थ्री बाई वाई और ये वाला आई है। ये मल्टीप्लाई करेगा किससे, तो यहां पर करेगा थ्री प्लस आई से। अब यहां पर गौर से देखो, तुम्हें यहां पर क्या चाहिए, आई, यानी कुछ नहीं, मुझे इमेजिनरी पार्ट चाहिए, मुझे इमेजिनरी पार्ट चाहिए, बस मुझे ये चाहिए। नहीं तो इतने लंबा करोगे तो तुम तकलीफ में पड़ोगे। अपनी तकलीफ को तुम अपने पास रखो, वो तुम्हारी तकलीफ है। अब यहां पर देखोगे कि ये वाला आई है, यानी इधर का वैल्यू वन दिया हुआ है। अब तुम्हारे पास क्या करोगे, तो यहां पर फटाक दुकान मल्टीप्लाई हो जाए, तो यहां पर वन है और यहां एक्स माइनस टू आई है और यहां पर थ्री माइनस आई है। मुझे आई चाहिए, आई मिल गया। यहां पर तुम्हारे पास माइनस वन मिला, थ्री एक्स माइनस सिक्स ये मिल गया। अब यहां पर देखो ये वाला चाहिए तो टू। अब तुम्हारे पास क्या है, तो यहां पर आपने आई कॉमन ले लिया है तो वन माइनस थ्री वाई है और यहां पर थ्री प्लस आई है, ये वाला टू चाहिए और यहां पर तुम्हारा आई थ्री और तीन तिहाई नाइन वाई चाहिए। इस दोनों को हम जोड़ करके आपको क्या हो जाएगा, minus one plus three x minus six और प्लस दो तीन यहां पर हम जोड़ दिए तो यहां पर पांच हो जाएगा माइनस नाइन वाई। अब तुम्हारे पास इमेजिनरी पार्ट से इसको इक्वेट कर देंगे तो यह वन का इक्वल हो जाएगा, एक इंफॉर्मेशन आ गया। अब यहां पर रियल पार्ट चूंकि इसके जीरो है तो ये रियल पार्ट को हम कर दें तो रियल पार्ट में डॉट प्रोडक्ट होता है, एक्स वाई की वैल्यू निकल जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण फाइंड द स्क्वायर रूट की अगर हम बात करें, इतना बड़े से नहीं करना है क्योंकि ये अगर करेंगे तो आपकी काफी टाइम लग जाएगा। तो देखिए आपको करना कैसे है, तो यहां पर देखेंगे कि सेवन प्लस यहां पर ट्वेंटी फोर आई है, इसको आधा कर दो, बारह आ गया। अब इसको ऐसा तोड़ना है कि दोनों का स्क्वायर का डिफरेंस ये हो जाए, तो यहां पर बारह को बारह गुने एक कर सकते हो, छह गुने दो कर सकते हो, चार गुने तीन कर सकते हो। यहां ये पॉजिटिव में है तो बराबर एक सौ चौवालीस में से एक गया, एक सौ तैतालीस नहीं है, ये नहीं होगा। छह छह छत्तीस में से चार, चार चला गया, बत्तीस नहीं, चार चौको सोलह में से तीन चला गया, हो गया। यानी इसका आंसर तुम्हारे पास आ गया plus minus four plus three i, ये तुम्हारा आंसर मिल गया। इसी ढंग से अब इसके अगर हम वैल्यू निकालने की बात करें या किसी का भी रूट अंडर निकालने की बात करें, अब मैं यहां पर तुमको कुछ क्वेश्चन देता हूं। एनसीईआरटी की अगर हम बात करोगे तो माइनस पंद्रह माइनस एट आई दिया हुआ है, इसकी रूट अंडर निकालना है।
आठ की आधा तुम यहाँ पर कर दिया तो चार हो गया। अब चार को भैया एक गुने चार लिख सकते हो। अब देखो यहाँ पर माइनस पंद्रह लिखना है तो एक के स्क्वायर में से चार चला जाएगा, तो यानी चार का स्क्वायर सोलह हो गया, एक में से चला गया, तो यहाँ पर तुम्हारे पास प्लस माइनस में एक माइनस फोर आई लिख दोगे। इसी ढंग से तुम्हारे पास क्वेश्चन का Creators Super30 channel को देख रहे हो, यहाँ पर तुम्हारे पास एट है और माइनस सिक्स आई है। अब तुमको बताओ कैसे करोगे, छह का आधा तुम्हारे पास तीन हो गया, अब तीन को यहाँ पर वैल्यू रख दिया तो तुम्हारे एक गुने तीन हो गया। अब यहाँ एक के स्क्वायर में से तीन के स्क्वायर चला गया, माइनस एट हो गया, यानी प्लस माइनस लगा करके एक माइनस यहाँ पर थ्री आई कर दोगे। इसी ढंग से अगर इनडायरेक्टली फॉर्म में अगर तुमको हम बात करें तो यहाँ पर रूट अंडर आई है, यानी यहाँ पर इसको जीरो प्लस आई लिखोगे, अगर हम रूट टू से ऊपर नीचे डिवाइड कर दें तो यहाँ पर टू हो जाएगा, और टू को डिवाइड कर देंगे तो वन हो जाएगा, और वन में से वन का स्क्वायर चला जाएगा तो हो जाएगा, यानी इसकी value one plus I root two हो जाएगा। जो आपको जो है complex number में लोग रटवा देते हैं, ये रटने की आवश्यकता नहीं है। आप एक Creators Super30 channel को देख रहे हैं, जो तुम्हारे पास एक ही मकसद है कि आपका किसी के भी मटेरियल को आपको बेहतरीन ढंग से आपको सॉल्व करना शॉर्टकट तरीका से सिखाएगा। क्योंकि आपको मैंने आपको कहा कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, जिस इंस्टीट्यूट का जिसकी मटेरियल को अगर हम बात करें, उस मटेरियल की अगर हम बात करते हैं तो उसमें एल एन वाले का हम लोग आज सोल्यूशन कर रहे हैं। इसी ढंग से आपका यहाँ पर देखेंगे कि इसकी वैल्यू निकालना है, यानी रिमाइंडर थ्योरम की बात कर रहा है, यहाँ पर हमको इसको करना है। तो इसको हम कैसे करेंगे, यह बात को तुमको करना है। तो तुम्हारे पास आओ देखो, x बराबर माइनस फाइव, यहाँ पर टू और यहाँ पर माइनस फोर का यहाँ पर चार हो जाएगा और यहाँ पर आई हो गया। यह बात आपका क्लियर हो गया, यानी x plus five बराबर फोर आई हो गया। जब तक आप यहाँ पर रियल में नहीं आएगा, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, x square plus ten x और पच पचे पच्चीस, यहाँ पर माइनस सोलह, यानी x square plus ten x और यहाँ पर इकतालीस इजकल टू जीरो हो गया। अब ये वाला तुम्हारे तो जीरो हो गया भैया, इससे तुम चाहोगे तो डिवाइड कर सकते हो। आप हमारे नाइन्थ टेंथ वाला जो है मिस्टर श्रीधर आचार्य साहब का रूल भी सिखाया था, रामानुजन साहब का रूल भी सिखाया था। आपका जो है से ये चीज को आपको सिंथेटिक डिवीजन के अनुसार इसको तुम सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास आ जाएगा। अगर सिंथेटिक डिवीजन नहीं कर सकते हो तो आपके गट्टे में ताकत होना चाहिए, हार्डर फैक्टर का, हार्डर फैक्टर की ताकत होना चाहिए, या आपको गट्टे में क्या ताकत है वो ताकत आपको भरो, क्योंकि ये वाला वैल्यू जीरो दे दिया है तो तुम्हारे पास यहाँ पर हार्डर फैक्टर की ताकत होनी चाहिए। आओ हम देते हैं, क्योंकि ये मुझे ताकत देने की आदत है और ये भी क्लियर बात है कि तुम भूल नहीं सकते हो, इस बात की हम गारंटी लिखते हैं। क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो है, इसकी वैल्यू जीरो है, तो अगर यहाँ से एक्स स्क्वायर अगर निकालते हो, एक्स स्क्वायर निकालते हो तो एक्स स्क्वायर तो यहाँ पर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर नाइन चाहिए, यहाँ पर नाइन चाहिए, दस चाहिए, लेकिन नौ है, तो तुमको क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा और उसके बाद घटाना पड़ेगा।
जोड़ना पड़ेगा और घटाना पड़ेगा, यानी x to the power four, यहां पर तुम्हारे पास टेन एक्स क्यू कर दोगे, कोई भी दुनिया का चीज तुम फ्री में नहीं कर सकते हो, आपको फ्री में नहीं करना है या आपको फ्री में नहीं करना है, यानी यहां पर टेन एक्स तो मिल रहा है, आपको फिर फोर्टी वन एक्स चाहिए तो फोर्टीन एक्स जो है यहां पर फोर्टी वन एक्स स्क्वायर भी लिख दो। ये बात को समझ गया, लिख दिया। अब देखो तुम्हारे पास नौ है, नौ है और यहां तुम दस लिख दिया है, क्या करना पड़ेगा? बहुत गलत है, इसको एक ज्यादा लिख दिया है, इसको एक घटा दो। अब बात तो सेम हो गया, यहां पर इकतालीस है और यह पैंतीस एक्स स्क्वायर है, कितना ज्यादा है? तो तुम्हारे पास यहां पर सिक्स एक्स स्क्वायर ज्यादा है। ये बात तो तुमने लिख दिया, अब इसमें थको नहीं, अब थकना मना है, क्योंकि एक्स स्क्वायर आपने कॉमन लिया है तो x square plus ten x plus इकतालीस ये वाला जीरो आया है। लेकिन यहां पर भी तुमको करना पड़ेगा, यहां पर तुम कॉमन ले सकते हो, यहां पर टेन एक्स लेना है तो तुम यहां पर माइनस एक्स कॉमन लोगे। हेलो नहीं, यहां एक्स स्क्वायर हो गया। अब तुम्हारा दस एक्स लाना है तो इसको दस कर दोगे, फ्री में कर दोगे, फ्री में कर दोगे, छह है ना, तुम्हें घटाना पड़ेगा, फोर एक्स स्क्वायर घटाना पड़ेगा। अब फोर एक्स स्क्वायर तू घटा दिया, अब तुम्हें चाहिए तुमको, तो यहां पर लिख दिया टेन एक्स स्क्वायर। अब तुम्हारे पास ये वाला माइनस में यहां पर प्लस में लेना था तो यहां पर ये वाला माइनस एक्स तो प्लस एक्स स्क्वायर हो गया। अब यहां पर देखो कि तुमको चाहिए प्लस टेन एक्स, तो यहां पर प्लस टेन एक्स चाहिए और पहले से था यहां पर पैंतीस और यहां पर छह था। यह बात को तुमको करना पड़ेगा। तो वहां पर तुमको क्या करना, सिंपल है, उतना दिमागों मत लगाओ, माइनस एक्स ये वाला जो है इसी से मल्टीप्लाई करो। अब यहां पर माइनस एक्स क्यू मिल गया, माइनस टेन एक्स स्क्वायर मिल गया, माइनस इकतालीस एक्स मिल गया। यह लिखने के लिए कितना जोड़ना पड़ेगा वो देख लेना है, और सब जीरो जीरो हो जाएगा तो आपकी टर्म निकल जाएगा। यह करने बिल्कुल आपको आ गया है। आगे हम लोग देखते हैं, इसको बोलते हैं हार्डर फैक्टर। अब यहां पर जो है जैसे थ्री इंपॉर्टेंट टर्म कंजुगेट के बारे में हम सीखेंगे, मॉडुलस के बारे में सीखेंगे और आर्गुमेंट के बारे में सीखेंगे। कंजुगेट की बात अगर करें तो change into sign in imaginary part, change into sign in imaginary part, यानी अगर z a plus I b है तो z conjugate a minus I b हो, यानी अगर फर्स्ट घर में है तो फोर्थ में चला जाएगा और सेकंड में है थर्ड में चला जाएगा। अब हम बात करते हैं कि z प्लस z कंजुगेट यह टू रियल z होगा, और z में z कंजुगेट को घटाओगे तो टू इमेजिनरी z होगा, अब जेड प्योरली रियल अगर है, इसका मतलब जेड जेड कंजुगेट की वैल्यू जीरो है। और इमेजिनरी की बात अगर करें तो जेड जेड कंजुगेट अगर जीरो है तो यह आपका पूरा इमेजिनरी है, ये आपका पूरा रियल है। अब हम मॉडुलस की अगर हम बात करें तो मॉडुलस में भी आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं है। अगर हम मॉड जेड की हम बात करें तो root under x square plus y square. Argument और एम्पलीट्यूड की अगर हम बात करें तो वहां पर भी आपकी कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। तो यहां पर ये चीज देख लो, अगर फर्स्ट घर में रहोगे तो थीटा, सेकंड में रहोगे तो pi minus theta, minus pi plus theta और माइनस थीटा। और थीटा इज इक्वल टू तुम्हारे पास tan inverse y by x का मॉड होगा। अगर वो फर्स्ट घर में रहेगा तो थीटा होगा, सेकंड घर में रहेगा तो पाई माइनस थीटा होगा, थर्ड घर में रहेगा तो माइनस पाई प्लस थीटा होगा और माइनस थीटा होगा। अब ये बात तुम भी सीख गया। अब यहां पर P denoted the complex number, Z जो है से x y x plus i y है, ये वाला स्लोप की बात कर रहा है। Argument of complex number many value of the function theta argument of the complex number two n pi plus theta. और इसकी जो एम्पलीट्यूड जो होगा उसकी प्रिंसिपल वैल्यू हम कहते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि आर्गुमेंट जनरल सॉल्यूशन होता है और प्रिंसिपल सॉल्यूशन अगर हम माइनस पाई से अगर हम प्लस पाई तक माने तो उसी को आर्गुमेंट कहते हैं। अगर जेड की वैल्यू जीरो होगा तो आर्गुमेंट डिफाइन नहीं होगा। अगर जेड रियल है और ये निगेटिव है तो पाई, पॉजिटिव है तो जीरो। अगर यहां पर ये वाई एक्सिस पर है तो pi by two, y dash axis पर है तो माइनस पाई बाई टू। यह बात तुमको आपको क्लियर हो गया। यही चीज को फिगर से दिखाया है। और कर दो मुझवाने, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। अरे कर दो यार, root three by one pi by three हो गया, फर्स्ट घर में है, फर्स्ट घर में है तो यानी टू और यहां पर cos pi by three plus i sine pi by three, इतनी स्पीड आपको होना चाहिए। अगला हमारे पास जो है सेकंड क्वाड्रेंट जो है तुम्हारे पास, ये देखो माइनस वन है, यानी ऊपर रूट थ्री है, नीचे माइनस वन है, यानी y प्लस है, x निगेटिव है, सेकंड घर में हो गया तो यानी pi minus pi by three, यानी ये वाला हम लोग हल कर देंगे टू पाई बाई थ्री। अगले हम बात करेंगे यहां पर ऊपर माइनस रूट थ्री है, वन है, फोर्थ क्वाड्रेंट में हो गया माइनस पाई बाई थ्री। अगला हम बात करेंगे ये दोनों माइनस में है, यानी माइनस रूट थ्री, यहां पर यही अंतर है अलजेब्रा और अर्थमेटिक में कि अर्थमेटिक रहता तो ये माइनस माइनस कर सकता था, अलजेब्रा में चूंकि उसकी लोकेशन की बात करेगा तो काटने में असमर्थ है, यानी यहां पर minus pi plus pi by three करोगे यानी minus two pi by three, ये तुम्हारे पास हो गया। अब तुम्हारे पास अगली हम बात करेंगे, आओ हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर find the number of integral solution की हम बात करें, यहाँ पर वन प्लस आई का होल पावर एक्स और यहाँ पर two to the power x, तो यह मॉड की बात कर देगा, यानी रूट अंडर टू इसकी पावर एक्स यहाँ two to the power x हो जाएगा, यानी टू के पावर यहाँ हाफ एक्स और टू द पावर एक्स संभव सभी होगा जब एक्स बराबर जीरो होगा। आइए हम लोग देखते हैं विग्नर बॉक्स को, हम लोग इंटीग्रल पावर को हम बात करेंगे।
तो यहाँ पर determine the least positive value की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर वन प्लस आई है और वन माइनस आई है और इसकी पावर एन है, तो यहाँ पर इसको हल करोगे तो आई के पावर एन हो जाएगा और यहाँ पर वन कह रहा है, ये वन तभी होगा जब चार के मल्टीपल में पावर हो, चूंकि पॉजिटिव कहा है तो यहाँ एन का वैल्यू कम से कम चार होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का, तो अगर हम यहाँ पर एन की वैल्यू वन लेते हैं तो यहाँ पर आई स्क्वायर आई हो जाएगा और यहाँ पर आई के पावर थ्री। अब यहाँ पर देखो इसमें आई है, आई के पावर थ्री है, अब टू लेगा तो यहाँ आई स्क्वायर हो जाएगा, आई के पावर फोर हो जाएगा। अब बात को तुम यहाँ पर हम बहुत अच्छे से समझ हुआ है, यानी एक साइक्लिक पूरा होने पर यह रिजल्ट जीरो होता है, जीरो होता है, यह बात आपका क्लियर हो गया है। अब यहाँ पर अगर तीन नंबर के क्वेश्चन की बात करोगे, ये घेरने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट, जो भी घेरे हैं घेरना बंद कर दीजिए, सर है ना, सर है तो आपको कोई तरह का तकलीफ नहीं होगा, यह बात आपको हम चैलेंज करते हैं। अब यहाँ पर तुम्हारे पास x minus y equal to two y हो गया, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो x square minus two x plus one और यहाँ पर माइनस फोर हो गया, यानी x square minus two x और चार एक पांच, जैसे अभी आप हार्डर फैक्टर किए थे या डिवाइड किए थे उस पर आप कर लेंगे। आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार नंबर का, a plus I B C plus I है, सी माइनस आई है, तो यहाँ पर तुमको देखो यहाँ पर ये नहीं करना है इसको ए माइनस आई बी से, तो यहाँ पर तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, c minus आई या सी प्लस आई हो जाएगा, इसकी गुना कर दोगे तो सी स्क्वायर डी स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा, तो a square plus b square equal to one हो जाएगा। ये रूट निकाला तो तुमको हम बहुत इजी से समझा दिए हैं, तो तुम्हारे पास मुजवानी हो जाएगा यार। यहाँ पर प्लस माइनस वन लगा के वन माइनस यहाँ पर फोर आई हो जाएगा, यह बात आपका क्लियर हो गया है। अब find the modulus of principal amplitude के बाद अगर कर रहा है तो यहाँ पर देखो यहाँ पर दो हो गया, दो कॉमन निकलेगा तो यहाँ पर यहाँ पर चार हो गया और यहाँ पर इसको हल कर दो सोलह चार हो जाएगा। अब यहाँ पर two root three by minus में यहाँ ऊपर वाला प्लस है नीचे वाला माइनस है, यानी यहाँ पर सेकंड घर में जा रहा है, यानी यहाँ पर pi minus pi by three हो जाएगा। इसी ढंग से यहाँ पर देखोगे one by root three third घर में जा रहा है, यहाँ पर यहाँ पर देखो ये टू आई है तो जीरो प्लस टू आई है, नीचे हो गया पाई बाई टू हो जाएगा। अब देखो ये वाला गट्टे में ताकत तुम्हें होना चाहिए, गट्टे में तुम्हें ताकत ताकत होनी चाहिए, वन प्लस टू आई है, यहाँ पर देखो तुम्हारे पास गट्टे में अगर ताकत नहीं है तो मैथमेटिक्स पढ़ना बेकार है। यहाँ पर टेन इनवर्स तुम लिख दो टू बाई वन और यहाँ पर माइनस में टेन इनवर्स यहाँ three by one, minus minus यहाँ पर प्लस हो गया। अब यहाँ पर फॉर्मूला लगा दो तो टेन इनवर्स यहाँ पर दो तीन यहाँ पर पांच हो गया, वन माइनस यहाँ पर छह हो गया, यानी टेन इनवर्स यहाँ पर बात करोगे तो पांच बटे माइनस पांच, यानी ऊपर में प्लस है नीचे में माइनस है, यह बात आपका क्लियर हो गया, यानी सेकंड घर में चला गया, यानी पाई माइनस यहाँ पर हो गया पाई बाई फोर, यानी आंसर हो गया थ्री पाई बाई फोर। ये नहीं कि इसकी रेशनलाइज करने की जरूरत है, कोई रेशनलाइज करने की जरूरत नहीं है, गट्टा में ताकत रखो और कर दो। यहां पर निकालो, इस गट्टे में ताकत लगाओ लगाओ लगाओ, तो यहां पर तुम्हारे पास क्या हो जाएगा कि tan इनवर्स यहां पर six root three by two है, यानी यहां पर tan inverse three root three आपका हो जाएगा, और यहां पर माइनस लगा करके tan यहां रूट थ्री बाई फाइव, इसको फर्द को इसको सॉल्व कर दो, तुम्हारे पास काम आ जाएगा। आइए हम लोग देखते हैं one plus i by root two है, इसके बारे में तुमको हम बताए थे, ये वाला भरे भरे बताए थे। अरे ये आई है, i, i root under i, i root under minus i है, आई इसका पावर आठ है, यानी आई के पावर चार हो गया, वैल्यू वन हो गया, यहां पर भी वैल्यू चार हो गया, वन हो गया, वन पर जोड़ दिया तो टू हो गया। कितना इजी है, क्यों दिया है एल एन वाला या कोई भी दे दिया है, इससे हमारी कोई मतलब नहीं है, हमको मतलब है मैथमेटिक्स सिखाने का, ये हमने आपको काम कर रहा हूं। Representation of the complex number and various form में अगर हम बात करेंगे तो पहला कार्टेशियन फॉर्म में बात किया जाए तो ये रियल एक्सिस इमेजिनरी एक्सिस है, और ये वाला कोऑर्डिनेट है तुम्हारे पास, ये थीटा है, ये मॉड जेड हो गया। यह बात को तुम्हारे पास क्लियर करना है, root under x square plus y square, यानी जेड कंजुगेट करेंगे तो एक्स माइनस वाई हो जाएगा, थीटा की value tan inverse y by x हो जाएगा। अब यहां पर हम लोग डिस्टेंस, दो के बीच के डिस्टेंस निकालेंगे तो जेड वन माइनस जेड टू की हम बात करते हैं, और Z one minus Z two equal to अगर आर हो जाएगा तो यहां तुमको हम बताए थे कल कि जेड नोट अगर फिक्स पॉइंट कर दिया और ये वाला फिक्स डिस्टेंस ले लिया और ऐसे तुम घूमोगे तो यह सर्कल बनेगा, यही बात तुमको यहां पर लिखा है। अब तुम्हारे पास जो है अगला प्रश्न यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री, अगर हम पोलर फॉर्म में अगर बात करें तो यहाँ पर दो फॉर्मेट होता है, एक आपका जो होता है अलेक्जेंडर पोपस ने आपको आर यहां पर कॉस थीटा और आई साइन थीटा लिखाया, और यूलर फॉर्म के हम बात करें तो आर एक्सपोनेंशियल आई थीटा, यानी complex number तीन फॉर्मेट में होगा, complex number तीन फॉर्मेट में होगा तो वह कौन कौन फॉर्मेट में होगा यह जानना आपको जरूरी है। आइए हम लोग देखते हैं। पहला अगर फॉर्मेट अगर हम बात करें तो x प्लस वाई जिसको कार्टेशियन सिस्टम रेने देकार्ते साहब ने दिया था। दूसरा यहां पर यह हो जाएगा कि आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा, इसको जो है पोलर सिस्टम अलेक्जेंडर पोपस ने दिया था। और तीसरा तुम्हारे पास हो जाएगा आर एक्सपोनेंशियल आई थीटा, जिसको यूलर साहब ने दिया था। जब सबसे फास्ट काम करेगा तो ये काम करेगा, उसके बाद ये काम करेगा, ये भी कम नहीं है। अब यहां पर देखेंगे कि हाइपरबोलिक फंक्शन में चले जाएंगे, तब वहां पर देखते हैं कि क्या मिलता है। ये बात को भी आपको यहां पर सीखना है। तो हाइपरबोलिक फंक्शन में हम चलते हैं, आइए हम लोग देखते हैं। ये यूलर का आइडेंटिटी है, cos theta plus i sin theta जो है आप मान लिए एक्सपोनेंशियल आई थीटा। थको मत, अभी बहुत दूर जाना है। अब यहां पर ये तुम्हारे पास जो हल करोगे तो एक्सपोनेंशियल माइनस आई थीटा, अब दोनों को जोड़ दिया तो यहां पर two cos theta is equal to exponential i theta exponential minus i theta, यानी cos theta is equal to यहां पर exponential i theta exponential I i theta by two.
इसी ढंग से सिमिलरली अगर हम साइन थीटा का वैल्यू निकालें तो यहाँ पर exponential i theta plus exponential minus sorry minus exponential i theta और बाई टू आई, ये ध्यान में रखना है। यह बात तुम्हारे पास ध्यान में रखना है। अब हम लोग बढ़ते हैं हाइपरबोलिक के फेर में। यह बात तुमने तो लिख दिया है, बढ़ते हैं हाइपरबोलिक के बारे में। तो यह बल्ब तुमको यहाँ पर हम एक नया पेज ले लेते हैं, तब तुम्हारे पास यहाँ ज्यादा अच्छा होगा, पेज लेने की आवश्यकता, क्योंकि पीछे से हम आपको टाइप कर देंगे। आइए हम लोग देखते हैं यह चीज को तुम्हारे पास है। तो अभी तुमने पढ़ा था कि cos theta is equal to exponential i theta exponential minus i theta by two पढ़ा था, और दूसरी फॉर्मूला आपने पढ़ा sin theta is equal to exponential i theta minus exponential minus i theta by two पढ़ा। अब ध्यान रखना, अगर आई थीटा को एक्स मान लिया तो थीटा is equal to one बटे आई एक्स हो जाएगा, यानी इसको हम हाइपरबोलिक एक्स बोलते हैं। यानी उच्चारण करना चालू कर दो, पढ़ो कॉस एच एक्स नहीं, पढ़ो hyperbolic cos x is equal to exponential x exponential minus x divided two, यह पढ़ लो। इसी ढंग से इसका पढ़ो, ऐसे पढ़ोगे hyperbolic sine x is equal to exponential x minus exponential x by two i, यह पढ़ लिया। अब देखोगे क्या है ना, पढ़ना तो बिल्कुल आसान है। तो आपको हमने एक मैं बात पूछता हूं, फिजिक्स में हमेशा ये प्रॉब्लम आता है। क्या प्रॉब्लम आता है, क्यों हम complex number यह बता रहा हूं। फिजिक्स में एक इंटीग्रेशन आ जाता है हमेशा, ऐसे मैथ्स में भी आता है, x square plus a square d x, और यहां पर भी आता है। हम क्यों पढ़ा रहे हैं यह जानना आपको जरूरी है। इसकी इंटीग्रेशन क्या पढ़े हो पता है? पढ़े हो लॉग एक्स प्लस जो है सो, और इसका पढ़े हो लॉग एक्स और जो है सो, क्योंकि तुम जो यहां पर पढ़ा, यहां पर इस एक्स को तुम माना है ए टाइन थीटा, क्योंकि सब बुक वाला यही मानता है, और यहां पर एक्स को माना है तुम ए सेक थीटा, इसलिए ये हुआ है। लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि जब इसको एनडीए वाला ने प्रश्न पूछा, यह ऑप्शन को ही गायब कर दिया, यहां से ये भी ऑप्शन को गायब कर दिया। अब इसका इंटीग्रेशन जो ऑप्शन में डाला वह डाल दिया hyperbolic sine inverse x by a, और इसको जो डाल दिया hyperbolic cos inverse x by a. अगर आपके पास एनडीए का क्वेश्चन है 2016 का देख लीजिए, यह प्रश्न पूछा था। अब बच्चे लोग ने क्या कहा, बच्चे लोग ने डाल दिया, क्योंकि इसके ऑप्शन में नन ऑफ these भी थे, बच्चे लोग ने नन ऑफ these मार दिया। बाद में जब आंसर चेक हुआ तो पता चला आंसर ये है। यानी पहला प्रश्न यह है कि ये इसका इक्विवेलेंट कैसे होगा और ये इसका इक्विवेलेंट कैसे होगा, यह बात को यहां पर जानने की आवश्यकता है। तो ये दोनों इक्विवेलेंट को बस पांच मिनट में क्या हम लोग बात करेंगे। तो आओ हम लोग देखते हैं कि क्या इक्विवेलेंट की कहानी है। यह बात तुम्हारे पास है, आप इस क्वेश्चन को सेशन में ढूंढ के देख लो। और उस समय बहुत ही बवाल हो गया था, क्योंकि जनरली मैथ फिजिक्स वाले टीचर बताए थे कि ये आंसर होगा और इसका ये आंसर होगा, लेकिन यहां पर ऑप्शन में ये वाला आंसर दिया हुआ था। अब तुम्हारे पास क्या हुआ कि इस ऑप्शन को कैसे तुम चेक करोगे, तो देखो अगर रियल ट्रिग्नोमेट्री पढ़ोगे तो sine square theta is equal to cos square theta is equal to one होता है, यह फॉर्मूला पढ़ लिया। लेकिन अगर यह आपको जो है पढ़ोगे हाइपरबोलिक में, तो चूंकि इसके साथ ये आई है, यानी यह फॉर्मूला आपका हो जाएगा हाइपरबोलिक कॉस स्क्वायर एक्स और hyperbolic sine square x equal to one हो जाएगा। अब तुम्हारे बात आ गया, यानी यहां पर cos hyperbolic x equal to one plus sine hyperbolic x होगा।
और यहां पर sine hyperbolic x square is equal to one minus cos hyperbolic x होगा। अब गौर से देखो तो तुम्हारा जवाब अब मिल जाएगा। क्या जवाब मिल जाएगा? यहां पर ये प्लस के केस में है तो यानी ये वाला बात मानेंगे, यानी यहां पर जो एक्स टेन थीटा मानते थे यह अब मनाएगा एक्स बराबर ए साइन हाइपरबोलिक एक्स मानेंगे। अब इसकी डिफरेंशिएशन करेंगे और वो आपस में कट करके तब आपका ये वाला हो जाएगा। इसी ढंग से यहां माइनस वाला टर्म है तो ये वाला टर्म पर आ जाएगा, तो यहां पर यह जो मनाएगा वह x बराबर ए कॉस हाइपरबोलिक एक्स मानेंगे। या आपको या थीटा है तो थीटा मान लेंगे, थीटा मान लेंगे, यह बात आपका क्लियर है। अब बात तुम्हारे पास आ गया होगा इंडिया की सोल्यूशन। अब इसी ढंग से दो फॉर्मूला और कर दोगे। आओ हम लोग देखते हैं, एक फॉर्मूला यहां पर हो जाएगा sec square theta minus tan square theta is equal to one. यहां ये सेक के बारे में हम बात करें तो यहां पर हाइपरबोलिक सेक एक्स और यहां पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा।